प्रदेश में विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए केंद्रीय मंत्रियों को मैदान में उतारा गया। यह क्या इंगित करता है? यह क्या प्रेषित करता है? भारतीय जनता पार्टी बौखला गई है। भारतीय जनता पार्टी 2024 में आप वास्तविकता से अवगत होंगे कि किस प्रकार से देश विरोधी कार्य करने वाली पार्टी इस देश की जनता ने कदापि स्वीकार नहीं किया है। सावरकर की विचारधारा, आप ये मानते हैं कि ऐसा व्यक्ति देश का नेतृत्व करे?
ये।
जनता साथ है, आप नवंबर में देख लीजिएगा जब चुनाव के परिणाम घोषित हो गए, बौखला जाएँगे देश के प्रधानमंत्री, इसलिए इतने डर गए।
नमस्कार, मैं नूरजहां और हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं आशीष कोटारिया जी। तो जिस तरीके से जो पाँच राज्यों का जो चुनाव है उसकी घोषणा हो चुकी है और लोकसभा के चुनाव भी नज़दीक हैं, तो इसी को लेकर हम इनसे बातचीत करेंगे। क्या देख रहे हैं सर, किसकी सरकार बनेगी?
देखिए, पाँचों विधानसभा के चुनाव जो घोषित किए गए, पाँचों राज्यों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की पूर्ण बहुमति की सरकार बनने जा रही है। तेलंगाना हो, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, इन सभी राज्यों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की पूर्णतः बहुमति की सरकार बनेगी।
लेकिन MODI जी कह रहे हैं हम आएँगे पूर्ण बहुमत से।
MODI जी जुमलेबाज व्यक्ति है।
पहले पाँच राज्यों में फिर लोकसभा चुनाव।
परिस्थिति ऐसी सर्जित हुई है कि आप देखिए, मध्य प्रदेश के चुनाव में, राजस्थान के चुनाव में सांसदों को, विधायकों के टिकट दिए गए। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए केंद्रीय मंत्रियों को मैदान में उतारा गया। यह क्या इंगित करता है? यह क्या प्रेषित करता है? भारतीय जनता पार्टी बौखला गई है, भयभीत अवस्था में है। इसीलिए आज केंद्रीय मंत्रियों को
भारतीय जनता पार्टी कोई डरी नहीं है, काम कर रही है वो अपना।
कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश चुनाव के परिणाम देश की जनता के समक्ष है। कर्नाटक में BJP को पूर्ण तरह तरीके से नेस्ता नाबूद कर दिया गया। यह इंगित करता है कि देश की जनता त्राहिमाम पुकार रही है। भारतीय जनता पार्टी की कुआर्थिक नीतियों और कुशासन से देश त्रस्त हो चुका है।
अरे अब क्या कह रहे हैं, जो MODI जी है उनका डंका बज रहा है, देश में नहीं विदेशों में भी बज रहा है।
शायद आपने तो पढ़ाई करके नहीं आए, आप freedom of speech and expression देख लीजिए, ह्यूमन राइट्स एक्सप्लोइटेशन की रिपोर्ट देख लीजिए, आर्थिक असमानता देख लीजिए, सामाजिक विषमता देश में जिस तरीके से दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, ये इंगित करता है कि MODI जी का विश्व में डंका नहीं बज रहा है। वर्ल्ड बैंक ने भारत, जो एक समय में विकासशील देश हुआ करता था,
देश विदेश में उन्होंने संबंध अच्छे करे हैं अपने, आर्थिक रूप से काम कर रहे हैं।
कौन से देश के साथ संबंध अच्छे किए? इजराइल के वॉर, इजराइल और फिलिस्तीन के युद्ध में इजराइल को समर्थन कर दिया, जबकि भारत की विदेश नीति क्या कहती है? गुट निरपेक्ष आंदोलन, जो देश के प्रति
लेकिन इजराइल ने भी तो हमारा वो साथ दिया है ना, तभी तो दे रहे हैं उनका साथ।
इजराइल और भारत में अंतर है। भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे तीसरे गुट की नेतृत्व कर रहा था, आज इजराइल के साथ खड़े हो गए। AMERICA किसके साथ खड़ा है? RUSSIA किसके साथ खड़ा है? भारत की विदेश नीति को समझना चाहिए। पता नहीं पीएमओ से कौन निर्णय ले रहा है सब।
लेकिन जैसे कि आप देख रहे हैं जो MODI जी हैं वो कर तो रहे हैं काम देश में, ऐसे रोजगार इतनी सारी योजनाएं लाए हैं। आवास योजना देख लीजिए आप सबसे पहले।
आपने आवास योजना की बात की, आवास योजना के डाटा खोलकर एक बार अध्ययन कर लीजिए, आप वास्तविकता से अवगत होंगे कि कितने गांव में, कितने शहरों में उसका क्रियान्वयन हुआ है। भारत सरकार 2014 के पश्चात इतनी सारी योजनाओं का लोकार लोकार्पण हुआ है, उन सभी योजनाओं का क्रियान्वयन धरातल पे एक स्थान पे नहीं हुआ है। राजस्थान में परिस्थिति देखिए, केंद्र सरकार की योजना, पश्चिम बंगाल जाइए, उत्तर पूर्वी राज्यों का अध्ययन कीजिए, आप वास्तविकता से अवगत होंगे।
लेकिन जनता उनके साथ है, कह रही है MODI ही आएंगे।
यदि जनता MODI जी के साथ होगी तो हिमाचल के परिणाम विपरीत होते।
वो दो, वो सैंतालीस तक भारत को एक विकास राष्ट्र बनाएंगे।
भारत वर्तमान में, उससे पूर्व भारत विकसित एक राष्ट्र की अग्रसर पंक्ति में खड़ा था। आज विश्व बैंक ने भारत को अंडर डेवलप्ड कंट्री घोषित कर दिया है। अभी हमें विकासशील बनना पड़ेगा, फिर विकसित बनेंगे।
तो कह रहे हैं ना सैंतालीस तक बना देंगे भारत को।
सैतालीस तक जीवित रहे तो क्या पता, कुछ नहीं कह सकते।
कैसे कह रहे हैं आप?
भारत सरकार विशेष तौर पर नरेंद्र MODI जी प्रधानमंत्री बनेंगे, इस बात में अनिश्चितता है। आप सैतालीस की बात कर रही है,
लेकिन वो कह रहे हैं कि आप लिख के ले लीजिए दो हज़ार चौबीस नहीं, वो कह रहे हैं ना।
वो तो सारी बातें करते हैं, लेकिन देखिए भारतीय जनता पार्टी 2024 में आप वास्तविकता से अवगत होंगे कि किस प्रकार से देश विरोधी कार्य करने वाली पार्टी इस देश की जनता ने कदापि स्वीकार नहीं किया है। सावरकर की विचारधारा, आप ये मानते हैं कि ऐसा व्यक्ति देश का नेतृत्व करे जिसने हिंदुत्व की राजनीति की, 1923 से पहले कोई शब्द नहीं था हिंदुत्व की बात, ये किताब पढ़ी है, ये BJP के व्यक्ति ने लिखी है, राम माधव ने। इसमें लिखा गया कि हिंदुत्व तेईस से पहले जिन्होंने गांधी को जिम्मेदार माना कि विभाजन के लिए, इस व्यक्ति को आप नेतृत्व बनाना चाहते, कदापि संभव नहीं हो सकता। CONGRESS ने देश के स्वाधीनता संग्राम में अपना लहू बहाया है और भारतीय राष्ट्रीय CONGRESS पार्टी सदैव देश के शोषित, वंचित, प्रताड़ित समुदाय के हितार्थ में सोचती है, सोचती रहेगी और उनके मध्य राजनीतिक सामंजस्यता स्थापित करने के लिए हम संघर्ष करते रहेंगे।
तो वो देश को राम राज्य बना रहे हैं, इतने सारे मंदिर बना रहे हैं, वो नहीं चाहिए क्या आपको?
मेरा एक प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता आए और मेरे साथ सुंदर कांड पर हम व्याख्यान आयोजित करते देखते कि इसमें कितना दम है, कितने कांड है, ये पता है भारतीय जनता पार्टी को रामायण में अब राम राज्य की परिकल्पना की बात कर रही है, राम राज्य की परिभाषा क्या होती है?
तो आपको नहीं चाहिए क्या राम राज्य?
अवश्य भारतीय राष्ट्रीय CONGRESS पार्टी पक्ष में राम राज्य आना चाहिए, किंतु राम राज्य की परिभाषा क्या है? जहां पे गरीबी नहीं होगी, बेरोजगारी को कोई स्थान नहीं होगा, प्रजा सुखी होगी। राजा यदि दुख व्यतीत करेगा किंतु प्रजा को एक भी समस्या नहीं आनी चाहिए। आज देश में स्थिति क्या है? राजा सुखम प्रजा दुखम, जबकि क्या परिभाषा होनी चाहिए? राजा सुखम, सॉरी प्रजा सुखम राजा दुखम। विपरीत परिस्थितियां है राज्य में।
लेकिन जनता उनके साथ है, आप चाहे कुछ भी बोलिए।
जनता साथ है। आप नवंबर में देख लीजिएगा जब चुनाव के परिणाम घोषित हो गए, बौखला जाएंगे देश के प्रधानमंत्री, इसलिए इतने डर गए कि उत्तराखंड जाना पड़ रहा है।
कोई डरे नहीं है, कोई डरे नहीं है, छप्पन इंच का सीना है उनका, कोई डरे नहीं है वो।
यदि छप्पन इंच का सीना होता तो उत्तर पूर्वी सीमा पर लद्दाख में हमारे यदि सैनिकों जो शहीद हो गए, हमारे जवान देश के, चीन को लाल आंख दिखाते, आज तक सीमा में डी एस्केलेशन नहीं हुआ है। अरुणाचल प्रदेश में राहुल गांधी जी ने बोला, भारतीय जनता पार्टी ने एक शब्द नहीं बोला, चीन ने हमारी जमीन हड़प ली है। आप जाइए लद्दाख, राहुल गांधी जी 1100 किलोमीटर की यात्रा की, लद्दाख के स्थानीय लोगों ने बोला कि हमारी जमीन CHINA ने हड़प ली है, किंतु हम सॉफ्ट पावर की विदेश नीति को आत्मसात कर रहे हैं, जबकि समय है हार्ड पावर की। पता नहीं ये जयशंकर क्या कर रहे हैं विदेश मंत्रालय में बैठ के।
ये थे हमारे साथ आशीष जी। तो इन्होंने बताया जिस तरीके से MODI सरकार कुछ काम नहीं कर रही है तो ये किसका साथ देंगे और जो कह रहे हैं कि जो पांच राज्यों के चुनाव भी होने वाले हैं उसमें भी पूर्ण बहुमत से राहुल गांधी ही सरकार बनाएंगे। तो इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा।